एक बलतकारी बावा के साथ खूब सोपे नजराय करते थे गुजरात में बलतकारी बावा बलतकारी बावा श्री नरेन मोदी जी खूब उस बावा के चरन छूते थे उस बलतकारी बावा के तो यह बावा आके हमको लोग को समझाएंगे चुनाव परचार करने वाला यह बावा डोंगी बावा भारतिय जनता पाटी की राजनितिक तीन जगा जाके टिकती है और वैसे राजनितिक के लिए तीन चीज की आवा सकता है जिसमें तीनों चीज भाजपा भी पिछले कई स सालों से इस्तिमाल कर रही है जैसे के बता दूं आपको जैमाता की मित्रो मैं धनेश्वर मेहतोग धिरेंद्र सास्त्री एक धोंगी एक नोटंकी बाज बाबा बिहार आया बिहार के लोगों को गाली दिया और उसकी सभा में पंदरा लोग बिहोस हो गए जाइड सी बात होंगे गर्मी का टैम है लेकिन अपने आपको चमतकारी बाबा कहलाते हैं मतलब खुद को पेश करते हैं तो यह चमतकारी बाबा एक परची निकालने का ही चमतकार दिखाता है भाई मैं कई बारी कह चुका हूं कि यह तो कला है के ऐसे बहुत सारे चमतकारी सो करते हैं उसके अंदर नाम पढ़के बताते हैं कि फलाना नाम है आपके बापका नाम ऐसा वब आपकर कि तमाम करेकी बात बताते हैं उसको कि अब ही जो क्या करते हैं देश में एक माहाल सा पैदा हो गया है धृरेंद्र सास्त्री को किसने ऐसा एक दम शे इतना नामी बावा बनाया यह सोचने कभी से है कि आखिर इतने से साल डेध साल के अंदर पूरे हिंदुस्तान में बच्चा-बच्चा इस बावा का जनाम जान गया कौन है ऐसा महान हस्ती वह महान हस हमारे देश की गोदी मिडिया है क्योंकि सुबह से लेके रात तक ध्रेंद्र सास्त्री को दिखाना वह बावा तो लाखों करोड़ों हैं हमारे देश में लेकिन एक ही बावा को क्यूं सबसे बड़ा परसन है इसी बावा को क्यूं क्योंकि ये बावा बीजेपी का एक एजेंट है और इस बावा के इर्दगिर्द बीजेपी के सारे नेता आपको नजर आ जाएंगे यहां तक कि आपने देखा होगा मनोज तिवारी इसकी ड्रैवरी भी बाबा की करता है तो मतलब आपको समझ में आ रहा है और इस बाबा का सीधा बिहार का दौरा का मतलब समझ रहे हैं बिहार में जड़े हिल गई है बीजेपी की यह सब्त है जब से नितीश कुमार जी गए गए हैं बीजेपी के तब से बीजेपी का दिमाग जो है सेंटर से खिसक चुका है क्योंकि महा गठवंदन इतनी भारी पड़ रही है इनको कि इनको कुछ सूझ नहीं रहा तो इनका सिस्टम यहीं लगा कि बिहार में अगर कोई हमारा नईया पार लगा सकता है तो कोई ब सिंद्ध किया जाए बिहार में आगमन किया जाए बिहार देभूमी है और यह पगला बाबा यह पगला बाबा है हम इसको पागला बाबा बोलते हैं यह पगला बाबा वर Susieं को धर्म सास्तर का घ्रान रहा है इस पगला बावा को यह नहीं पता कि बिहार के बच्चे बच्चे माता बहने छोटी छोटी बच्चियों में धर्म सास्त्र का ग्यान है और राम मैं है क्योंकि सीता माता की धर्ती है बिहार तो यह समझ लीजिए कि बिहार सीता माता की धर्ती है तो राम जी का तो यहां जुड़ा ही हुआ है तो यह बावा के हमको लोग को समझाएंगे चुनाव परचार करने वाला यह बावा ढोंगी बावा दूसरी बात भारतिये जंता पार्टी की राजनितिक तीन जगा जाके टिकती है और वैसे राजनितिक के लिए तीन चीज की आवा सकता है जिसमें तीनों चीज भाजपा भी पिछले कई सालों से इस्तिमाल कर रही है जैसे के बता दूँ आपको बावाओं के इर्दगिर्द भारतिये जंता पार्टी की राजनितिक बाख खूबी घूमती है क्यों घूमती है यह समझने की आपको जरूर भूमती एक बलत कारी बावा के साथ कि ठूम सोपे नजर आया करते जहा करते ते गुजरात में बलत कारी बावा बलत कारी बावा खूस egvr के चरन छूते थे उस बलतकारी बावा के और वो बावा कौन थे आशा रामबापु खुब चर्चा थी देश में आशा रामबापु की भी दस करोर भग्ध थे उसके बन गए रिजल्ट आप सब के सामने है कहां है जेल में रामरहीम के इड़गीर्द भारतिय जनता पाटी क नेता और बावा के पास क्यों जाते हैं भारतिय जनता पाटी के नेता ये समझे आप क्योंकि उनके पास संख्या बल है भग्त हैं बावा एक बारी अपने भग्तों को इशारा करेंगे कि आप फलाने को मत दो तो जाहिर सी बात हैं बावा के भग्त हैं मानेंगे कहना तो बैंक के लिए बावा के इड़्द भारतिय जनता पाटी के निता घूमते हैं राम रहीम पंजाब हरियाना में जबरदस्त पकर तो इसलिए आपने देखा होगा पीछे राम रहीम को निकाला भी गया था जेल से आपने देखा इस चीज को क्योंकि चुनाव हरियाना में नज मेडिया चाहिए जो सुवा से लेके आपके नाम का परचार कर सके लोगों को गुम्राह करने का काम कर सके वो हमारे देश की गोधी मीडिया भी बाख्षूबी कर रही है और कैसा रोल अदा किया कर रही है मेरे ख्याल से छोटा से छोटा बच्चा भी मेरे हिसाब से हुआ है मां की एलेक्ट्रोनिक्स मीडिया से विश्वास उठकिया है लोगों का और मुझे लगभग तीन साल हो गए टीवी देखे हुए नहीं तो मैं ऐसा सक्स था कि रातरी दो बजे तक हर चैनल को सुनता था अब बंद कर दिया हूं तीन साल से तो मेरे जैसे लाखों क बेक्ती है जोने समचार सुनना बंद कर दिया सोसल मीडिया पर देखता हूं उन पत्रकारों को सुनता हूं जो जिन पर विश्वास है और जो सच का सचाई की लड़ाई लड़ते हैं उनको सुनता हूं मैं दूसरी बात धनबल चाहिए लाश्ट में सबसे महत्पून तो धनबल है जो भाजपा के पास अल्रेडी कई उद्योग पती ने सौधा किया नरेंद मोदी के साथ भरतिय जनता पार्टी के साथ कि हम तुम्हारी सरकार बनाने में सारा माल देंगे उसके बदले हमें सारा देश देना जो आप लोग के सामने हैं कितना बड़ा घुटाला हुआ कितना पैसा लूटा गया देश में कितनी महगाई चरम सीमा पे बढ़ाई गई जो पिछले सक्तर सालों में महगाई नहीं बढ़ी मात्र 9 सालों में आपने दूगुनवा तिर्मुना जेला है तो सोचिए कि भारतिये जनता पार्टी और एक चोथा सिस्टम है धर्म का धंधा खूब चलता है भाई भारतिये जनता पार्टी का लेकिन इस धर्म के धंधे पे पबलिक की आँखे खुल चुकी है तो अब बच गये हैं कौन बागेस्वर बाले एक यह 24-25 साल का एक लड़का लोंडा इतनी उमर में यह अपने आपको कितना बड़ा संत और सबसे बड़ी बावा ने अपना शो बंद कर दिया एक दिन में ही पटना में दानापुर में आखिर क्यों बंद कर दिया सोचने की बात यह इसलिए बंद कर दिया कि यह कोई चमतकारी पमतकारी बावा नहीं है अरे बावा में जदी सकती होती तो जो 15 आदमी बिहोस हुए थे इसके प्रोग्राम में बिहोस नहीं होते चमतकारी बावा होता तो कोई भी बेक्ती बिहोस नहीं होता इसके प्रोग्राम में अगर यह चमतकारी बाबा होता तो इसके प्रोग्राम से लड़किया नहीं गैब होती 40 लड़कियों का आरोप है इसके उपर 40 लड़किया इसके प्रोग्राम में गैब हो चुकी है किसके पास गई ये लड़किया कौन से बीजेपी के नेता के पास गई या कहां पर ये बाबा ने सफलाई किया ज़दी हमारे देश में कानून की सिस्टम बहतर होती तो साथ ये बाबा अभी जेल में होता तो ऐसा कुछ नहीं है इस बाबा को कोई चमतकारी नहीं मानता हूं ये पगला बाबा है और ये पागल पंती का इसको दोरा पड़ता है इ ताली मारता रहता है देखते हैं आपने पागल खाने आप चले जाए ऐसे पागल आपको हजारों मिल जाएंगे पागल में उछल पूद्रने ब्रहामनों का सारा मीडिया में एक पूरा टीम है तो ब्रहामन में कितना भी गंदगी हो ना उस गंदगी को बात खुबी छुपाना जानते हैं और उसको अच्छी तरीके से अच्छे रूप से प्रस्तुत करना जानते हैं तो इस पगले को देश की गोधी मीडिया ब्रहामन बादी मीडिया मैं कह रहा हूँ यह सब इसको हीरो बनाने में लगे हुए और यह हीरो जड़ासल वो यहां से नहीं बन रहा है उपर से आकाओं को आदेश है कि इसको हीरो बनाओ क्योंकि पेमिंट तो कहीं और से मोधी सरकार के तरब से सारे चैनलों को माइनज किया जा रहा है बात समझ में आई आई आपको तो यह है पगला बाबा का राज अब यह पगला बाबा अपने आपको यह भी नेता गिडी करने लगा है आपने देखा होगा एक प्रोग्राम मे धर्म के परती होते हैं उनके अंदर दया ही दया होती है बाबा के अंदर लेकिन ऐसा कुछ नजर नहीं आया मुझे बाबा के अंदर बाबा तो बोल रहा है बुल डोजर चरहा दो लोगों के घर पे तोड़ दो पोड़ दो तो आप सोच सकते हैं कि यह बाबा किस तरीके क है और दूसरी बात भारतिय जनता पाटी की राजनितिक नहीं चलेगी उसके भी कई कारण है महगाई से बेरोजगारी से और जुमले बाजी से देश की जनता ठक चुकी है नौ साल में अब ना जुमले बाजी चलेगी ना इनका कोई हिंदू मुस्लिम का काड़ चलेगा ना कि इस वारी सैना के उपर हमला करवा के करेंगे वो साब जान चुकी है देश की जनता कि अपने ही देश के सैना को भी मरबा सकते हैं चुनाव जीतने के लिए कुछ भी करा सकते हैं जब गोद्रा कांड हुआ देड़ महिने तक चला यह दूसरी फिल्मों की तारीफ करते है लेकिन जिस फिल्म से मोदी का राज खुलेगा उस फिल्म को यह बैन करते हैं जैसे बीजी ने बनाया था बैन कर दिया उस फिल्म को मोदी जी ने तो एसे है हमारे डरभोग परथान मंत्री जी जए हिंध